ओके नाउ स्टूडेंट्स लास्ट जो मैंने वीडियो में आपको इसके जहाँ पर एंड किया था टॉपिक वो हमारा क्रिस्टलाइजेशन था, ठीक है? अब यहाँ पे आगे टॉपिक है हमारा प्योरीफिकेशन ऑफ रॉक सॉल्ट ठीक है? रॉक सॉल्ट होता क्या है? जो आपके घर में मोस्टली सॉल्ट आता है, जो नमक हम यूज़ करते हैं, आपको क्या लगता है कि वो क्या बाकायदा सॉल्ट माइन से जो है वो निकाल के बस पैक करके आपको दे दिया जाता है? नो इस रॉक सॉल्ट को जो है वो पहले लोकल मार्केट में लाने से पहले साफ़ किया जाता है, उसकी माइनिंग की जाती है, उसके अंदर जितनी इम्प्योरिटीज़ होती हैं उसे डिस्कार्ड किया जाता है और प्योरीफाई करने के बाद, प्रॉपर पैकिंग करने के बाद और दूसरे केमिकल्स से उसको शफाफ करने के बाद आपके घर तक पहुंचाया जाता है। अब यहाँ पर ये पूरा आपको प्रोसेस बताया जा रहा है कि किस तरह जो है वो रॉक सॉल्ट को सॉल्ट रेंज जो रॉक सॉल्ट को जो है वो किस तरह प्यूरिफाई किया जाता है, ठीक है। यहाँ पर देखें सारा प्रोसेस लिखा हुआ है। सबसे पहले इस प्रोसेस को समझने के लिए हम क्या करेंगे कि रॉक सॉल्ट को जो है वो सबसे पहले क्या किया जाता है, पहले इसको इंडस्ट्रीज़ में ले जाया जाता है, वहाँ इसे प्रॉपर फाइन पाउडर में तब्दील किया जाता है, ठीक है। इतनी बड़ी बड़ी सॉल्ट के कान जो आ, हमारे केवड़ा जो कान है हमारी, जहाँ से नमक जहाँ पे नमक प्रोड्यूस होता है, या आप समंदरी नमक जो होता है उसे ही आप ले लें तो वो इतने इतने जो है वो क्लस्टर्स की फॉर्म में होता है, तो उसे लाकर फिर जो है इंडस्ट्रीज़ में इस तरह से फ़ाइन पाउडर बनाया जाता है। फ़ाइन पाउडर बनाने के बाद उसे क्या किया जाता है, dissolve and concentrate the solution, ठीक है। इसके बाद क्या किया जाता है, इसको सॉल्यूशन की फॉर्म में लाया जाता है, मिक्स किया जाता है वाटर के बाद, वाटर के साथ इसको मिक्स करके हीट किया जाता है। अब जैसे ही इसको हीट करते हैं, हीट करने के बाद जो इम्प्योरिटीज़ होती हैं इसको इस तरह से फ़िल्टराइजेशन के प्रोसेस के ज़रिए फ़िल्टर किया जाता है। जो साफ़ होता है पानी वो यहाँ नीचे आ जाता है और जो थोड़ी थोड़ी ब्लैक ब्लैक इम्प्योरिटीज़ होती हैं वो यहाँ फ़िल्टराइजेशन के प्रोसेस के ज़रिए ऊपर रह जाती हैं, ठीक है। अब इसके बाद किया क्या जाता है कि इस फ़िल्टराइजेशन का जो प्रोसेस हो जाता है तो यहाँ पे जो आपको नज़र आ रहा होता है वो क्रिस्टल फॉर्म में वो क्रिस्टलाइन NaCl होता है, यानी साफ़ सुथरा प्योरीफाई जो है वो नमक होता है, ठीक है। अब अगर आप यहाँ पे देखें तो देखें लिखा हुआ है the purified sodium chloride forms as white cluster of cubic crystals, yellow orange colour of the original rock salt is due to impurities. यानी जो हम सॉल्ट का ओरिजिनल कलर देखते हैं जो सोने की, जो सॉल्ट माइन से जो है वो हमें मिल रहा होता है, वो थोड़ा सा येलोइश कलर होता है। वो येलोइश कलर किस वजह से होता है? क्योंकि उसके अंदर बहुत सारी इम्प्योरिटीज़ प्रेजेंट होती हैं और जब इसको इस प्रोसेस के ज़रिए प्योरीफाई किया जाता है, फिल्ट्राइजेशन उसकी की जाती है, तो जो हमें नमक का जो कलर मिलता है वो प्योर वाइट होता है। वो क्यों वाइट होता है? क्योंकि इसके अंदर से सारी इम्प्योरिटीज़ जो हैं वो इस फिल्ट्राइजेशन के प्रोसेस के ज़रिए जो है वो निकल जाती हैं, यानी इस फ़िल्टर पेपर पे जो है वो सॉल्ट साफ़ रह जाता है और बाकी जो इम्प्योरिटीज़ होती हैं वो वाटर के साथ यहाँ पे निकल जाती हैं। क्लियर? तो ये हमारा प्रोसेस होता है जिससे हमें जो हम घर में नमक यूज़ करते हैं, जो सॉल्ट यूज़ करते हैं, वो प्योरीफाई फॉर्म में हमारे घर तक मिलता है, हमें पहुंचता है। ये वो सॉल्ट बिल्कुल भी नहीं होता जो समंदर से या जो हमें सॉल्ट माइन से मिलता है। इसको इंडस्ट्रीज़ में प्योर किया जाता है। जैसे इस वक्त हमारे पास जो ब्रांड हम यूज़ कर रहे हैं, नेशनल नमक यूज़ कर रहे हैं, हम हब सॉल्ट यूज़ कर रहे हैं, हम लाहौरी नमक यूज़ कर रहे हैं, तो ये सारी इंडस्ट्रीज़ हैं जो इस सॉल्ट को प्योरीफाई करती हैं। देन प्योरीफाई होने के बाद, पैकिंग होने के बाद ये मार्केट में आता है और हमारे घरों तक पहुंचता है। होप आपको ये प्रोसेस समझ में आ रहा होगा और पिक्चर से बहुत क्लियरली आप लोगों को ये चीज़ें समझ में आ जाएंगी। क्लियर? इसके बाद हमारा नेक्स्ट टॉपिक है, आप अपना पेज टर्न करेंगी तो आपको नेक्स्ट टॉपिक नज़र आएगा। ये हमारा टॉपिक है इलेक्ट्रोलाइसिस और conduction of electricity through solutions. ठीक है, ऐसे सॉल्यूशन जिसके थ्रू हम इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट कर सकें, यानी बिजली प्रोड्यूस हो सके, जिसके अंदर करंट पास हो सके, ऐसे सॉल्यूशन को हम कहते हैं इलेक्ट्रोलाइट्स या इलेक्ट्रोलाइटिक सॉल्यूशन। और ऐसे सॉल्यूशन जिससे इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट ना हो सके या जिससे हम इलेक्ट्रिसिटी पास ना कर सकें, उसे हम कहते हैं नॉन इलेक्ट्रोलाइटिक सॉल्यूशन। ठीक है, अब यहाँ पर सारी एग्जांपल दी हुई हैं नॉन इलेक्ट्रोलाइटिक सॉल्यूशंस की। यहाँ पर एक्टिविटी में आपको पिक्चर भी नज़र आ रही है। ठीक है, अब यहाँ पर sugar solution, tincture of iodine, glucose, water alcohol, hair oil, Vaseline, petrol, kerosene oil, milk soap, ये वो सारे सॉल्यूशंस हैं जिससे जो है इलेक्ट्रिसिटी हम प्रोड्यूस नहीं कर सकते या जिसके थ्रू इलेक्ट्रिसिटी पास नहीं होती, नहीं की जा सकती। ठीक है, ये सारे नॉन इलेक्ट्रोलाइटिक सॉल्यूशंस हैं। ठीक है, और इसके अलावा अब आप देखें यहाँ पर examples of electrolyte, sodium chloride यानी नमक वाला पानी, इससे हम इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट कर सकते हैं, यानी इस सॉल्यूशंस को यूज़ करते हुए हम इलेक्ट्रिसिटी को प्रोड्यूस कर सकते हैं या इसके अंदर से करंट पास हो सकता है। ठीक है, देखें लिखा हुआ है substances whose solution conduct electricity are electrolytes. वो सब्सटेंस जिनके सॉल्यूशन से हम इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट कर सकें, वो इलेक्ट्रोलाइसिस कहलाते हैं। इसकी एग्जांपल्स आप यहाँ देख सकते हैं और आपने इन एग्जांपल्स को अच्छी तरह याद रखना है कि कौन से सॉल्यूशन जो हैं वो इलेक्ट्रोलाइट्स हैं और कौन से सॉल्यूशन नॉन इलेक्ट्रोलाइट्स हैं। ठीक है? अच्छा अब इलेक्ट्रोलाइट्स इलेक्ट्रोलाइट्स जो है वो इसको हम फर्दर ग्रुप्स में कैसे क्लासिफाइड करते हैं? एसिड, बेसिस एंड सॉल्ट्स। ठीक है? अब ये इसकी टाइप्स हैं। एसिड्स होते क्या हैं? एसिड्स मोस्टली जो है, आपने कभी जो है वो लेमन को टेस्ट किया है? किस तरह से लेमन का एक टेस्ट होता है ना, खट्टा सा, सॉर्ट सा टेस्ट होता है लेमन का, और ये नेचुरल टेस्ट होता है लेमन का, इसीलिए ये एसिडिक ग्रुप में आता है, क्योंकि एसिड जो होते हैं वो लैटिन वर्ड से निकला है, एसिड वर्ड एसिडस, जिसका मतलब होता है सौर यानी खट्टा। एसिड जो हमें लेमन से मिलता है या हमें दूसरे खट्टे फ्रूट से मिलता है, वो कौन सी किस्म का एसिड होता है? वो सिट्रिक एसिड होता है, ठीक है? एसिड्स जो हमें लेबॉर्ट्री में जिसे हम प्रिपेयर करते हैं, जैसे हम खुद प्रिपेयर करते हैं कंपाउंड्स को यूज़ करते हुए, जैसे हाइड्रोक्लोरिक एसिड जो है वो किस तरह प्रिपेयर किया जाता है, सोडियम क्लोराइड को यूज़ करके प्रिपेयर किया जाता है। नाइट्रिक एसिड जो है वो हमें किससे मिलता है, पोटेशियम नाइट्रेट से मिलता है, और सल्फ्यूरिक एसिड हमें सल्फ़र से मिलता है। ये तीन टाइप के जो एसिड्स हैं ये लेबॉर्ट्री में बहुत ज़्यादा इस्तेमाल किए जाते हैं, hydrochloric acid, nitric acid and sulphuric acid. और ये तीनों ही एसिड जो हैं वो बहुत ज़्यादा डेंजरस हैं और इसे हम टेस्ट भी नहीं कर सकते, ठीक है। इसको टेस्ट करना भी डेंजरस है आपके लिए, ठीक है। इसके अलावा एसिड की प्रॉपर्टीज़ में एक प्रॉपर्टीज़ ये भी हैं कि एसिड बहुत ज़्यादा डिस्टिंक्टिव चेंज लाता है। अगर आपकी स्किन पर अभी एसिड गिर जाए या किसी भी चीज़ पर एसिड पर गिर जाए तो वो उस चीज़ को फाड़ देता है, इतना ख़तरनाक होता है एसिड। अच्छा, अब कोई सॉल्यूशन एसिडिक है या बेसिक है ये हमें कैसे पता चलेगा? किसी भी सॉल्यूशन में हमें कैसे पता चलेगा कि वो सॉल्यूशन एसिडिक है या बेसिस है? तो उसके लिए जो सब्सटेंसेस यूज़ किए जाते हैं उसे हम इंडिकेटर्स कहते हैं। क्या कहते हैं? इंडिकेटर्स कहते हैं, ठीक है। इसके बारे में फर्दर एक्सप्लेनेशन हम आगे टॉपिक में पढ़ेंगे। अच्छा, एसिड्स की प्रॉपर्टीज़ मैंने इस वीडियो में आपको समझा दी हैं। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बेसिस की प्रॉपर्टीज़ एक्सप्लेन करूँगी।